तो आज हम जानेंगे कि तत्काल सर्विसेज के एडमिन पैनल पे कैसे डेटा को फीड करते हैं, कैसे कैटेगरी क्रिएट करते हैं, कैसे स्टोर क्रिएट करते हैं और कैसे वेंडर्स का नेम ऐड करते हैं और कैसे वेंडर की केवाईसी करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम गूगल क्रोम पे जाएंगे। गूगल क्रोम पे जाने के बाद हम tatkalservices.com search करेंगे। tatkalservices.com search करने पे कुछ इस टाइप का पेज ओपन होके आता है। अब हम इसमें कैटेगरी कैसे क्रिएट करते हैं ये जानेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम कैटेगरीज पे जाएंगे। कैटेगरीज पे जाने के बाद हम ऐड कैटेगरी करेंगे।
लिखना पड़ेगा तो नो एंट्री हो
ऐड कैटेगरी करने पर कुछ इस टाइप का पेज ओपन होकर सामने आ रहा है।
पेज पर।
अब हम होम व्यू पे जाएंगे और उस पर सेलेक्ट करेंगे home services, category type home, category name mason, image select करेंगे।
काम किया डाउन कर दीजिएगा।
अब ऐड कैटेगरी करेंगे।
सबसे डायरेक्ट एक ही बार ऊपर आ जाएंगे।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने कैटेगरी क्रिएट किया मेसन का, तो वो यहाँ पे शो हो रहा है। अब हम वेंडर को कैसे ऐड करते हैं और वेंडर की कैसे केवाईसी करते हैं ये देखते हैं। तो इसके लिए हमें वेंडर सब एडमिन में जाना होगा।
एक एक बार
वेंडर सब एडमिन में जाने के बाद वेंडर्स, वेंडर केवाईसी सब एडमिन का ऑप्शन आ रहा है। तो हमें वेंडर ऐड करना है तो हम वेंडर्स में जाएंगे। वेंडर्स में जाने के बाद हम ऐड वेंडर करेंगे। ऐड वेंडर करने पे कुछ इस टाइप का पेज ओपन होके आ रहा है। अब नेम में हम उनका नेम फिल कर देंगे जो वेंडर हैं।
हम पढ़े नहीं होगा भाई, ये क्या किए हैं आप? कंट्रोल सी क्या होगा?
हमने नेम फिल कर दिया, इनकी ईमेल आईडी फिल करते हैं।
F4 से क्या कर रहा है?
ईमेल आईडी फिल हो गया। अब हम इसमें उनका मोबाइल नंबर फिल करेंगे।
F4 करिए फिर अपने एरिया का
मोबाइल नंबर फिल होने के बाद अल्टरनेट मोबाइल नंबर का ऑप्शन है, अगर उनका एक और नंबर हो तो आप वो भी फिल कर सकते हैं। अब हम ऐड वेंडर कर देंगे।
जो करेंगे ऊपर करना है चाहे नीचे करना है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐड वेंडर करने पे यहाँ पे वेंडर का नेम ऐड हो चुका है। अब इनकी केवाईसी करते हैं। तो इसके लिए अब हमें वेंडर केवाईसी में जाना होगा। वेंडर केवाईसी में जाने के बाद हम ऐड वेंडर केवाईसी करेंगे। ऐड वेंडर केवाईसी करने पे कुछ इस टाइप का पेज ओपन होके आ रहा है। अब हम चूज वेंडर पे क्लिक करते हैं और जिनकी केवाईसी करनी है उन वेंडर का नाम सेलेक्ट करेंगे, उनके आधार की इमेज हम लगाएंगे। अब पैन कार्ड का इमेज लगाएंगे और एड्रेस प्रूफ में आप आधार, पैन कुछ भी लगा सकते हैं, तो हमने आधार का इमेज लगा दिया। जीएसटी नंबर में अगर उनकी शॉप है, उनका जीएसटी नंबर है तो आप वो नंबर का इमेज इसमें लगा सकते हैं। अगर जीएसटी नंबर नहीं है तो आप उनका फ़ोटो या फिर उनके किसी भी डॉक्यूमेंट का फ़ोटो इसमें लगा सकते हैं। तो हमने इनका डॉक्यूमेंट लगा दिया। अब हम ऐड वेंडर केवाईसी करेंगे। ऐड वेंडर केवाईसी कर चुके हैं तो आप देख सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं रवि गुलाब चंद्र विश्वकर्मा की हमने वेंडर केवाईसी कर दी है। अब हमें इसे अप्रूव करना है, तो सेलेक्ट स्टेटस में जाने के बाद हम यहाँ अप्रूव कर देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि इनकी केवाईसी हो चुकी है और इनका केवाईसी अप्रूव भी हो गया है। अब हम वेंडर केवाईसी करने के बाद कैसे स्टोर क्रिएट करते हैं ये जानेंगे।
कराएंगे।
इसके लिए हम सबसे पहले स्टोर पे जाएंगे। स्टोर पे जाने के बाद स्टोर्स में जाएंगे। स्टोर्स में जाने के बाद कुछ इस टाइप का पेज ओपन होके आ रहा है। अब हम ऐड स्टोर करेंगे।
फिनिश
ऐड स्टोर करने पर कुछ इस टाइप का पेज ओपन हुआ है। अब हम इसमें चूज वेंडर में नेम सेलेक्ट करेंगे, कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, स्टोर नेम सेलेक्ट करेंगे, mobile number, email ID, delivery range में हम डिलीवरी रेंज फिल करते हैं, एड्रेस,
डेमो लिख रहे हैं।
सिटी में सिटी का नेम फिल करेंगे,
थोड़ा देखना तो वहाँ पे रेड कलर का डस्टर है क्या रैक में?
स्टेट, कंट्री में हम कंट्री का नेम फिल करते हैं। अब सेलेक्ट स्टोर इमेज, अब हम इसमें स्टोर की इमेज को सेलेक्ट करेंगे, डिस्क्रिप्शन, अब हम ऐड स्टोर करेंगे। ऐड स्टोर करने पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अब स्टोर ऐड हो चुका है। स्टोर क्रिएट करने के बाद अब हम स्टोर की कैटेगरी कैसे क्रिएट करते हैं ये जानेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें स्टोर कैटेगरी पे जाना होगा। स्टोर कैटेगरी पे जाने के बाद हम ऐड स्टोर कैटेगरी करेंगे। Then उसके बाद कुछ इस टाइप का पेज ओपन होके आ रहा है। अब हम वेंडर का नेम सेलेक्ट करेंगे,
कुछ नहीं
कौन कौन अपना खैर जा रहा है?
सुनिए सर बोले कि अगर यहाँ से दिक्कत आ रही है तो ये होल्डर को निकाल के इधर कर दीजिए, हमें सिर्फ ड्रिल मशीन चाहिए, ड्रिल करके पूरा होल्डर को इधर कर देना है।
स्टोर की कैटेगरी।
हाँ तो 6 बजे तक जाना लोग, ड्रिल मशीन करो चाहे जो भी करो, सर को बस अभी 30 सेकंड का चाहिए वीडियो ना, कैसा आ रहा है।
मैम तो वही प्रॉब्लम तो सॉल्व की जा रही, जो यहाँ पे समझ आ रहा है कैसे भी करें आएगा ही आएगा।
अब ऐड स्टोर कैटेगरी कर देंगे। ऐड स्टोर कैटेगरी हो चुका है जो कि यहाँ पे शो हो रहा है home services self Ravindra Gulabchandra Vishwakarma का।
चले जाना बाकी।
Then इसके बाद अब हम होम सर्विसेज में कैसे डेटा फीड करते हैं ये जानेंगे। इसके लिए हम होम सर्विसेज में जाएंगे। होम सर्विसेज में जाने के बाद कुछ इस टाइप का पेज ओपन होके आ रहा है। अब हम ऐड होम सर्विस करेंगे।
वही तो बोल रहे हैं, ड्रिल मशीन है क्या किसी के पास?
then उसके बाद हम select vendor name, category carpenter, choose
मुझे बस इतना बताओ, आप भी कर दो। हट जाइए
store category home services, service name जैसे टेबल मेकिंग हम लिख देते हैं,
खत्म तो रहा। अभी मेरे ऊपर डिपेंड है, मुझे सिर्फ एक वीडियो देना है 30 सेकेंड का डेमो में, और मैंने नहीं दिया तो 6 बजे सभी लोग जाएंगे।
original price,
अब आप लोग बताओ।
discount price,
आप नहीं कहीं तो हम लोग 6 बजे जाएंगे।
हाँ।
discount applied, अगर डिस्काउंट है तो आप यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। Then उसके बाद सर्विस की इमेज,
कैमरा चार्ज में लगाना था,
डिस्क्रिप्शन में
ये भी चार्ज में।
अभी आ रहा है ना, थोड़ा सा वो करेंगे।
हमने डिस्क्रिप्शन फिल करने के बाद ऐड सर्विसेज करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टेबल मेकिंग का डेटा यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरीके से हम तत्काल सर्विसेज के एडमिन पैनल पे डेटा फीड करते हैं, कैटेगरी क्रिएट करते हैं और वेंडर।